Portronics ने भी एक gaming keyboard लॉन्च किया hydra 10 और मेरा कमेंट सेक्शन कि भैया रिव्यू कहाँ है? <laughs> यहाँ है। तुमने ऑर्डर करने मजबूर कर दिया और ये 2900 का चल रहा है, जिस दिन मैं वीडियो बना रहा हूँ, मैंने अमेज़न से ऑर्डर किया था और 2900 में मल्टी डिवाइस कनेक्टिविटी जो ब्लूटूथ वाली होती है, ऊपर से 2.4 GHz पे भी चलता है, वायर्ड मोड पे भी चलता है, व्हाइट कलर का है एंड gaming है तो RGB तो मिल ही जाती है। डब्बा खोलते हैं, देखते हैं कैसा keyboard है ये, और अच्छाई और बुराई दोनों के साथ आता है। पूरी वीडियो में keyboard के बी रोल्स में आपको फ्लिकर दिखाई देगा, वो कैमरा शटर स्पीड की वजह से है, वैसे रियल लाइफ में ऐसा कोई फ्लिकर नहीं है, बढ़िया लाइटिंग दिखेगी। यहाँ पर व्हाइट keyboard का व्हाइट ही डब्बा इन्होंने दे दिया, यहाँ पे hydra 10 की ब्रांडिंग हो रखी है। कलर ब्लॉक योर राइटिंग्स, नहीं gaming keyboard पे इस लाइन का क्या मतलब है, मुझे जरा जानना है बिल्कुल अभी।
कोई सेंस है इस बात की?
ओहो, व्हाइट keyboard व्हाइट कलर की चादर में, वाह, अरे भाई साहब क्या प्यारी लुक है यार। यहाँ पे थोड़ी बहुत पुस्तक की बातचीत, वारंटी वारंटी वाली, और ये हमारी यूजर मैनुअल। जो भी keyboard होता है ना wireless वाले और जिसमें मोड्स वोड्स होते हैं, और ज्यादातर जो 60% वाले होते हैं क्योंकि इसमें बटन कम होते हैं ना, तो मैनुअल यहाँ पे बहुत काम आती है शॉर्टकट्स वगैरह के लिए, ध्यान रखना। और एक type A to type C cable मिल जाती है, और केबल की क्वालिटी यहाँ पे अच्छी मिल जाती है। एंड भाई ये आ जाता है हमारा keyboard, और keyboard की लुक्स बहुत प्यारी है। यहाँ पे इन्होंने रेड कलर में portronics की ब्रांडिंग कर रखी है, और जो keyboard की बिल्ड क्वालिटी है वो सच में सॉलिड है, कोई भी एज सच फ्लेक्स नहीं है इसके अंदर। और पीछे हमारे को यहाँ पे dongle के लिए डेडिकेटेड स्पेस मिलता है, जो कि एक अच्छी बात है। यहाँ पे आप लगा सकते हो और ये बिल्कुल अटक जाता है, कोई निकलने की टेंशन नहीं है। एंड यहाँ पे ऑन ऑफ का बटन मिल जाएगा, रबर पैडिंग यहाँ पे मिल जाती है, और इसके अंदर कोई एलिवेशन के क्लिप्स नहीं है। एलिवेशन के क्लिप्स होने चाहिए थे, किसी को थोड़ा ऐसे उठा हुआ पसंद होता है <laughs> keyboard तो चलाने में दिक्कत नहीं होती। <laughs> gaming keyboard है, mechanical gaming keyboard है। स्विचेस यहाँ पे मिलते हैं हमारे को जिक्सियन के, और ये रेड स्विच ऑप्शन के साथ ही आता है, कोई ब्लू स्विच नहीं है। और जिक्सियन तुम्हें लग रहा होगा ये कौन सा भैया, हमने तो ओटेम्यू या काइल वगैरह सुना है। जिक्सियन, ओटेम्यू और काइल से थोड़ा लो ग्रेड वाला है। यहाँ पे इनको ओटेम्यू के स्विचेस देने चाहिए थे कम से कम, ओटेम्यू के स्विचेस रिलायबल है। बाकी जिक्सियन के स्विचेस तुम में से कोई यूज कर रहा हो किसी और keyboard में तो कॉमेंट सेक्शन में बताना, लाइक आपका एक्सपीरियंस कैसा है, खराब तो नहीं हुआ या कुछ भी, और बाकी लोग कॉमेंट सेक्शन में देख लेना। <laughs> और भाई जैसे कि red switches हैं, थोड़ी शांति वाला माहौल है, एक बार स्विचेस की आवाज सुनवा देता हूं आपको। वैसे मेरा मानना है ब्रांड को ब्लू स्विच वाला ऑप्शन भी देना चाहिए था, किसी को ब्लू पसंद है, किसी को रेड, और तुम में से किसी को ब्राउन पसंद है, <laughs> मेरे को बता देना नीचे। अब जरा हाईलाइटिंग फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। ये 68 कीज लेआउट वाला keyboard है, और सबसे अच्छी चीज इसके अंदर एरो कीज डेडिकेटेड है। और ये keyboard ऑल की एंटी घोस्टिंग के साथ आता है, फिर चाहे वायर्ड मोड पे यूज करो, wireless मोड पे यूज करो, या इवन ब्लूटूथ मोड पे भी यूज करो, यहाँ पे ऑल की एंटी घोस्टिंग तीनों मोड्स पे मिलती है। ये मेरे को अच्छी चीज लगी। और वायर्ड wireless तुम कह रहे क्या सीन है, समझ नहीं आ रहा। ऊपर आप देख सकते हो क्यू डब्ल्यू और ई पे नंबर्स लिखे हैं, इन नंबर्स में हमारा एक एक डिवाइस अलॉट हो सकता है और एक साथ तीन डिवाइस के साथ ये चल जाता है। प्लस आप देख सकते हो यहाँ पे आरएफ मोड भी दे रखा है, ये हमारा 2.4 ghz dongle वाला मोड है, आप dongle लगा सकते हैं एक पीसी में, तो टोटल चार डिवाइसेस के साथ ये सिंगल keyboard कनेक्ट हो जाएगा। अच्छी चीज है। और अगर बैटरी डाउन हो जाए चलते चलते तो आप वायर्ड मोड पे भी यूज कर सकते हो, type A to type C cable आती है इसके साथ। वायर्ड मोड पे ये चार्ज भी होता रहेगा, साथ में अपना काम भी कर सकते हो। एंड यहाँ पे wireless मोड पे भी ऐसा कोई इनपुट लैग नहीं है। gaming keyboard है ये, लाइटों के साथ आता है, लाइटों से हमें बहुत प्यार है और हमें तुमसे बहुत प्यार है, तुम्हें हमसे प्यार है या नहीं है सब्सक्राइब का बटन दबाओ तब पता लगेगा। और यहाँ पे जैसे कि व्हाइट कलर का keyboard है, लाइटिंग बहुत सुंदर लगती है इसकी। यहाँ पे एक एक रंग निखर के आता है और अंधेरे में keyboard बहुत सुंदर लगता है। और कीज में से पास थ्रू लाइटिंग आपको मिल जाएगी, तो अंधेरे में अगर आप यूज करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया चकाचौंध वाली जिंदगी, मतलब keyboard डेस्क पे सुंदरता सारी एक साथ। और यहाँ पे आती है ड्रॉबैक की बारी, कोई पर की RGB सपोर्ट नहीं है, बस इसके अंदर 20 अपने प्रीसेट्स हैं जो एफ एन प्लस स्लैश की से आप चेंज कर सकते हो। और जैसे कि पर की RGB नहीं है तो ऑब्वियसली कोई software support नहीं है, तो ना तो कोई मैक्रो, ना कोई पर की RGB, ना कोई प्रोफाइल्स, कुछ नहीं। एंड लाइटों की जब बात चल रही है, लाइटों के इफेक्ट्स तो देख लो। और यहाँ पे लाइटों के इफेक्ट्स के साथ अगर एफ एन प्लस एंटर दबाओगे तो आपके पर्टिकुलर इफेक्ट की लाइट्स का कलर चेंज हो जाएगा। और यहाँ पे हम लाइट्स की ब्राइटनेस भी कम ज्यादा कर सकते हैं F N plus arrow down and up की से,
और एफ एन प्लस लेफ्ट और राइट की से आप इसकी लाइट की स्पीड कम ज्यादा कर सकते हो।
और इसके अंदर आती है एक हजार एम एच की बैटरी, और ब्रांड का कहना है एक घंटा चार्ज करोगे तो पांच दिन का बैकअप ये देगा। मैं पिछले तीन दिन से इसको यूज कर रहा हूं बिना चार्ज के, डब्बे में जितना चार्ज होकर आता आया था, पता नहीं कितना परसेंट था, बट अभी तक ये चल रहा है और अभी तक भी इसकी बैटरी डाउन नहीं हुई है। तो बैटरी बैकअप मेरा मानना है कि आपको पांच सात दस दिन तक का मिल जाएगा फुल चार्ज पे। और वैसे बैटरी बैकअप यूसेज पे भी डिपेंड करता है कि आप दिन में कितने घंटे यूज कर रहे हो। हमारी कैजुअल यूसेज होती है, दिन में चार पांच घंटे यूज होता है, जिसमें gaming, एडिटिंग कुछ कुछ मतलब मिक्स हो गए, तो समझ गया ना मतलब। और gaming की बात कर लेते हैं, ये वाला keyboard वही लोग प्रेफर करते हैं जिनको टेबल पे ज्यादा भरा भरा पसंद नहीं है, साफ सुथरा सेटअप चाहिए, और इसकी वजह से आपको माउस की मूवमेंट ज्यादा मिलती है। तो ई स्पोर्ट्स वाले प्लेयर 60% keyboard ज्यादा प्रेफर करते हैं, बट ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप ई स्पोर्ट्स ही खेल पाओगे, आप स्टोरी गेम्स भी खेल सकते हो। बट जैसे जी टी ए फाइव होता है ना, इसमें नमपैड की भी कभी कभी जरूरत पड़ जाती है, तो उसके लिए आपको gaming कंट्रोल थोड़े बहुत चेंज करने पड़ेंगे अपने keyboard के हिसाब से। बट यस, gaming का एक्सपीरियंस बढ़ेगा जैसे नॉर्मली सारे कीबोर्ड्स होता है। ergonomics वगैरह भी बढ़िया है और एलिवेटेड डिजाइन में है, तो मेरे को पर्सनली कोई ऐसा दिक्कत नहीं लगी एलिवेशन की। बाकी क्लिप होते हैं तो जिन्हें पसंद है उनके लिए एक्स्ट्रा ऑप्शन मिल जाता, बट वैसे मेरे को कोई दिक्कत नहीं लगी। तो यही था इसका पूरा रिव्यू portronics का hydra 10 gaming keyboard. और यहाँ पे कंक्लूजन की बात कर लेते हैं। सबसे पहले तुम्हारे दिमाग में होगा कि software support, पर की RGB या हॉट स्वैपेबल स्विचेस, तो इस प्राइस में ये चीजें अगर मिलती हैं तो सिर्फ वायर्ड keyboard में मिलती हैं, wireless में नहीं मिलती, जो इसका अपना यूएसपी है, ये wireless वाला है और उसके हिसाब से वैल्यू फॉर मनी है। बट अगर आपको wireless चाहिए, साथ में software support भी चाहिए, पर की RGB चाहिए और तो और हॉट स्वैपेबल भी चाहिए, तो एक कॉस्मिक वाइट का अस्त्रा keyboard हमने रिव्यू किया था, वो भी सिक्सटी परसेंट वाला है, सिक्सटी परसेंट के हिसाब से बता रहा हूं, तो वो आप कंसिडर कर सकते हो। ये अपने प्राइस पॉइंट के हिसाब से बढ़िया है। एक ड्रॉबैक है मेजर स्विचेस को लेके, स्विचेस ओटेम्यू के होते हैं या काइल के होते तो ज्यादा बेटर होता। बाकी ओवरऑल मेरे को कोई ऐसी दिक्कत नहीं लगी keyboard में। आपके क्या थॉट्स हैं इस keyboard को लेके, या आप में से किसी ने ऑर्डर कर दिया और वो यूज कर रहा है, कोई अपने थॉट शेयर करना चाहता हो तो कमेंट सेक्शन में कर सकता है। और इसके अलावा इसी प्राइस पॉइंट पे कोई और keyboard तुम चाहते हो या तुम यूज कर रहे हो, जो भी है, मतलब कमेंट सेक्शन भर देना। जिन्होंने बोला था कि भैया keyboard रिव्यू करना, वो भी लिख देना, ऐसा फुल एल्गोरिथम में सपोर्ट। और बस आज की वीडियो के लिए इतना ही था। पसंद आई हो वीडियो तो लाइक मार देना, एंड हमारे वीडियो में दिखाया हुआ कोई भी प्रोडक्ट आपको बाय करना है तो ऑन स्क्रीन व्यू प्रोडक्ट्स पे क्लिक करके वहां से बाय कर सकते हो। एंड पहली बार आया तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो, बेल आइकन पर ना दबा के अभी घंटा बजाओ फटाफट, शाबाश बेटा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तक के लिए <laughs> बाय।